दोस्तों अगर आपने instagram पे two factor authentication लगा दिया है, ठीक है, सिक्योरिटी पर्पस से आपने instagram पे two factor authentication लगा दिया है और जैसे ही वापस से आप मान लीजिए कि आपका instagram अकाउंट लॉग आउट हो जाता है, अब उसको लॉगिन कर रहे हैं तो वो लॉगिन नहीं हो रहा है, वहाँ पे कोड मांग रहा है, कोड आपका आ ही नहीं रहा है, आपके OTP आ ही नहीं रहा है, ना आपके व्हाट्सएप पे आ रहा है, ना आपके ईमेल पे आ रहा है। तो दोस्तों आज मैं वीडियो में बताऊँगा कि कैसे आप two factor authentication को वापस से लॉगिन कर सकते हैं, वापस से backup code मंगा सकते हैं बहुत आसानी से। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव रहेगी, तो प्लीज़ वीडियो को बीच में स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि अगर बीच में स्किप कीजिएगा तो वीडियो बिल्कुल भी आपका सॉल्व नहीं होगी और आपका टाइम वेस्ट होगा, क्योंकि ये वर्किंग वीडियो है। अगर इसको पूरा देख लीजिएगा तो आपका वर्क जो आपका दिक्कत आ रही है, आपका जो भी प्रॉब्लम है वो सॉल्व 110% हो जाएगा। तो अगर आपने भी instagram पे two factor authentication लगाया है और instagram को लॉगिन कर रहे हैं तो लॉगिन नहीं हो रहा है, backup code नहीं आ रहा है, ठीक है, तो स्टार्टिंग में एक backup code नहीं आ रहा है तो क्या करना है मैं पूरा प्रोसेस बताऊँगा। फिर उसके बाद आपकी ईमेल पर backup code आ जाएगा, backup code आप डाल के वापस से अपने instagram को लॉगिन कर सकते हैं बहुत आसानी से, ठीक है। तो बिल्कुल भी आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप बिल्कुल सही वीडियो पे आए हैं। अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के चलिए मेरे मोबाइल स्क्रीन पे instagram का आईडी और पासवर्ड डालते हैं। तो यहाँ पे लिखा रहा है बार बार यहाँ पे waiting and approval, try another way, और जैसे ही इस पर क्लिक करके आप कोड मंगाते हैं तो आपका कोड नहीं आता, आपके व्हाट्सअप नंबर पे कोड नहीं आता। जैसे कि मैं फिर से दिखा देता हूँ, जैसे कि मैं instagram मैंने ओपन किया, ठीक है, instagram पे मैंने अपना मोबाइल नंबर डाला और अपना instagram का पासवर्ड डाला। instagram पे मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालने के बाद मैंने जैसे ही यहाँ पे लॉगिन किया तो लॉगिन करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे देखिएगा, वेट करने के बाद यहाँ पे देखिएगा मेरा लिखा रहा है check your notification on another device, your Instagram account on another device and open the notification and that we can send the approve this email, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बार बार ये लिखा रहा है, बार बार ये हट जा रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे your login request was rejected by the other device, यहाँ पे ये लिखा रहा है, ठीक है। फिर उसके बाद ये कि ट्राई अनदर वे पे क्लिक कर देना है। ट्राई अनदर वे पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिख रहा है नोटिफिकेशन ऑन अनदर डिवाइस, ठीक है। आप मान लीजिए कि दूसरे के फ़ोन में अगर आप instagram को लॉगिन कर रहे हैं तो इसलिए भी ये प्रॉब्लम आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए नोटिफिकेशन ऑन अनदर डिवाइस पे क्लिक कीजिएगा तो आपका मान लीजिए दूसरे फ़ोन में लॉगिन होगा तो उस पर नोटिफिकेशन आएगा, उस पर कोड आएगा और फिर उसके बाद वो कोड डालिएगा तो यहाँ पे ओपन हो जाएगा आपका instagram अकाउंट। टू फैक्टर जो होता है ना ये कंफर्म करता है, क्योंकि मान लीजिए कि आप अभी नया फ़ोन लिए हैं और आपका पुराने फ़ोन में मान लीजिए 5 साल से आप instagram ये सेम अकाउंट यूज़ कर रहे हैं, फिर नया फ़ोन में अगर लॉगिन कर रहे हैं तो ये प्रॉब्लम आपके साथ आएगी, क्योंकि उसको लगेगा, instagram को लगेगा कि आप नए यूज़र हैं, ठीक है, इसीलिए आप लॉगिन कर रहे हैं, या हो सकता है कि instagram को लगे कि आप हैकर हैं, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे सेफ्टी पर्पज़ के लिए बार बार देखिए हट जा रहा है। फिर उसका देखिएगा एक ऑप्शन दिख रहा है व्हाट्सअप, व्हाट्सअप पे आप कोड मंगा सकते हैं। व्हाट्सअप पे नंबर दिया हुआ है, व्हाट्सअप पे मेरा नंबर दिया हुआ है, यहाँ पे कोड व्हाट्सअप पे मैं कंटिन्यू करके मंगा सकता हूँ, नहीं तो SMS के द्वारा भी मैं कंटिन्यू करके मंगा सकता हूँ। यहाँ पे मोर पे क्लिक करने के बाद अगर यहाँ से भी नहीं होता है दोस्तों तो आप यहाँ से backup code भी ले सकते हैं। backup code पे क्लिक करके यहाँ कंटिन्यू कर देना है। कंटिन्यू कीजिएगा तो यहाँ पे फिर उसके बाद आपके पास एक कोड आएगा, ठीक है। तो आपके पास कोड आएगा, अगर कोड भी आपको रिसीव नहीं हो रहा है, यहाँ पे रिसीव नहीं हो रहा है, यहाँ कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं आप क्योंकि रिसीव ही नहीं हो रहा है, कोई कोड नहीं आ रहा है backup code, तो दोस्तों आपको क्या करना है, बैक आ जाना है। बैक आने के बाद मैं वीडियो में पूरा तरीका बताऊंगा कैसे आप ये सेटिंग को कर सकते हैं। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों अगर आपको backup code या रिकवरी दोस्तों OTP या backup code से आपका लॉगिन हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो फिर से आपको क्या करना होगा, आपको फिर से आपको दूसरे फ़ोन में, जैसे कि मान लीजिए जो फ़ोन में पहले आप instagram यूज़ करते थे उस फ़ोन में आपको instagram को लॉगिन कर लेना है, ठीक है। उस फ़ोन में आपको instagram लॉगिन करने के बाद two factor authentication को ऑफ कर देना। जैसे कि मान लीजिए उस फ़ोन में आपने instagram को लॉगिन कर लिया, लॉगिन आपके दोस्तों उस फ़ोन में लॉगिन हो जाएगा तुरंत, ठीक है। अगर व्हाट्सएप पे OTP नहीं आता है, कुछ नहीं होता है, तो फिर उसके बाद लॉगिन करने के बाद अपने प्रोफाइल में चले जाना है। प्रोफाइल में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ देखिएगा 3 लाइन का ऑप्शन दिखेगा। प्रोफाइल के ऊपर जाने के बाद यहाँ 3 लाइन का ऑप्शन दिख रहा है, 3 लाइन पर जाना है। 3 लाइन पे जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, स्वाइप करके नीचे आइएगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा अकाउंट सेंटर का, अकाउंट सेंटर पे चले जाना है। दोस्तों आप अकाउंट सेंटर पे जैसे ही आइएगा तो स्वाइप करके आपको नीचे आना है। दोस्तों अकाउंट सेंटर पे जैसे ही आते हैं तो स्वाइप करके नीचे आइएगा तो पासवर्ड एंड सिक्योरिटी है, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे जाके two factor authentication इस पे जाके इसको ऑफ कर देना है। instagram को ओपन करने के बाद अपने नेम पे क्लिक करने के बाद उसको ऑफ कर देना है, two factor authentication को ऑफ कर देना है, ठीक है। आपको जो पहले वाला फ़ोन जो यूज़ कर रहे थे उसमें जाके इसको ये सेटिंग को आपको कर देना है, ठीक है। फिर उसके बाद भी दोस्तों अगर आपका सही नहीं होता है तो आपको सीधा जाना है अपने फ़ोन में क्रोम ओपन करना। मैं सर्च कर लेता हूँ instagram help centre. Instagram help centre को सर्च करने के बाद ये फर्स्ट लिंक है instagram का, इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको लिखना है, यहाँ पे 3 लाइन का ऑप्शन दिख रहा है, 3 लाइन पे क्लिक करके यहाँ पे मैनेज your account है, मैनेज your account पे क्लिक कर देना। मैनेज your account पे क्लिक करके sign up and getting started पे क्लिक करके यहाँ पे इस पर क्लिक करने के बाद आपको स्वाइप करके नीचे आना है। फिर उसके बाद नो पे क्लिक करना है, यहाँ पे अदर पे क्लिक करना है। देख सकते हैं ध्यान से आप देख लीजिएगा, यहाँ पे आपको अदर पे क्लिक करना है। अदर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक मैसेज लिखना है instagram को, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए instagram लॉगिन एरर पे लिखना है। फिर उसके बाद आपको अपना instagram का यूज़र नेम दे देना है। जैसे कि मैं अपना instagram का यूज़र नेम दे देता हूँ। यूज़र नेम देने के बाद आपको बस यहाँ पे इतना लिखना है, instagram लॉगिन एरर और two factor authentication लिखना है, ठीक है। Two factor authentication लिखने के बाद यहाँ पे फिर आपको बस सबमिट कर देना है। यहाँ पे मैं ऑथेंटिकेशन लिख देता हूँ। फिर बस इसके बाद आपको सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपके instagram का जो लॉगिन नहीं हो रहा है, 2 से 3 दिन में ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी instagram. तो दोस्तों ऐसे आप instagram की ये two factor authentication जो प्रॉब्लम आ रही थी वो लॉगिन नहीं हो रहा था, वापस से कोड नहीं आ रहा था, तो ऐसे आप backup code मंगा सकते हैं। two factor authentication बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आपने इसको लगाया है तो कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों हो सकता है कि प्राइवेसी के कारण ये ऐसा backup code मांगा जाता है, ठीक है, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बस आप अपना backup code जैसे ही डालिएगा तो वैसे ही आप ये लॉगिन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अभी तक आपने मेरे चैनल Techno Greedy को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.